मेरे योग्ट्यू चैनल इंप्रोफियो नॉलेज में आमसे भी का स्वागत है। आज मैं पापुरी की रेश्पी है कर आए हूं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है। इसे हम होली पर अक्सल बनाके रब्बे में रखते हैं। पुई भी गेश्ट या फ्रेंड आये फटा फट हम इसकी शार्ट बनाके सब कर देते हैं। यह बहुत ही प्रेश्पी होता है। तो इस रेश्पी को आप भी जरूँ क्राइए। अगर आज की मेरी रेश्पी आपक अब ओप ना निया। लए अप्ट आप फिर से एक बढ़ा हम शचाओ से और बेख म खमाट आपका उरी कर दो मेंने ऑचा ने चुआ कर देड़ियें। एश्झाओं फोल जैसे हम पूरी का या पडाठदा का लोही तयार करते हैं। तो आधूत हम आपके का विखेश्पी इसका एक बॉल बना लेंगे से अध़ाय है अब परमбंने रrel की अत्सक्राइब लें है कि प्लेलन कर लए खूब्भा करने एक रिवल्वस बेल की है लऍट आफंड के लिवक्वा ईतए ता समत स्वाय देव चाह crack रोटी के देसे बड़ा साइज में बेल दिया है तो आप देख सकते हैं इसकी ठीकनेस ऐसे ही हमें पापरी के लिए बेलना है बड़ा अशा पूरा वेल देना है आप चाहें तो इसे प्रेटफॉर्म पे भी बेल सकते हैं आप हम क्या करेंगे इसे एक फूप की मदद से पोल करेंगे इससे क्या होता है अपनी पापरी जो है वो फूदी नहीं है तो हमें अच्छे से गोद देना है काटी की मदद से हमने अच्छे से इसे फोक की मदद से गोद लिया है अब हम एक कटर लेंगे या तो आपके पास कोई छोटी सी कटोरी का हो धक्कन हो या कोई भी रिम कटर हो यानि कि एक छोटी साइस की कटर होनी चाहिए इससे हम ऐसे दबाते हुए पापरी काट लेंगे ज्यादा चोटी चोटी साइस होनी चाहिए एक बाड़ में आठ से तस पंद्रह आडाव से बन जाते हैं आप देख सकते हैं हमने इसमें कितने साड़े पापरी बना लेंगे अब हम एक डो को ऐसे साइट से निकाल लेंगे और पापरी को अलग कर लेंगे अब हम एक्स्ट्रा डो निकाल लेंगे और इसकी लोगी करके फिर से हम पापरी बना लेंगे रहे इसाड़ी पापरी हम बना सकते हैं इतना ही डो से अब चलते हैं तेल गर्म होने के लिए रख लिया है तेल अच्छा करीज अपर से जल जाएगा और नीचे से क्रिश्पी नहीं होगा तो हमने गैस को मेडियम करके और टीकेक पापरी इसमें छोड़ रहेंगे आप देख सकते हैं एक बार में जितनी पापरी आसकी भी हम इसमें डाल रहेंगे एक साइब के हम दो ती मीनाट तक सीखने के बाद पर उलड़ उलड़ के पीछ भी होने तक सीखेंगे आप इसको तो दूसरा बैस में फ्राइक कर लेते हैं दूसरा बैस में ठोटा साइज का काटिंग गड़ी हैं आपको जैसा पसंद को बड़ा साइज पापरी बनाएए तो हम ये फ्राइक कर दे हैं गैस को सेम मेडियम फ्लेंपे करके हैं और एक बैस में इतना पापरिया से पी उतना में ठोट दूंगी अब इसे हम आठ से दस मीनट तक उलट पिलटके फिश्पी होने दक सेंख लेगे अब देख सकते हैं हमने आठ से दस मीनिट पे पापरी को दोनों चाइट से उलट पिलटके शेट लिया है तो ये पापरी का आप कलर देखिए ठंटा होने पे मैं आपको तोड़के भी दिखा दूगी इतना क्रीस्पी हुआ है तो ये अपना पर्फिक पापरी क्यार और सेम प्रोसेस ने हम शड़ी डोका पापरी मना की खाला है तो अपने देख से अजक म्यान को अषैंगा आक्रा टार कर लिया हुआ हुए यह भी कीजिए और मेरी से थाट कीजिए और सेलों पोना करी आऊज़ीए दयार के लिख अनुछ का पर्फिक मेरे झाल झाल